नमस्कार, आप देख रहे हैं उत्तराखंड Tak और मैं हूं आपके साथ सरिता तिवारी। आज एक ऐसी उत्तराखंड की शख्सियत से आपको हम मिलवाने वाले हैं जो कि छोटा पर्दा, बड़ा पर्दा, ओटीटी प्लेटफॉर्म पर धूम मचा रही हैं। अनजाना अनजानी और कहानी जैसी फिल्मों में जो है स्क्रीन राइटिंग ये कर चुकी हैं, इनके लिए कई सारे अवार्ड भी मिल चुके हैं। इसके अलावा स्टार प्लस के एक सीरियल एयरप्लेन का भी स्क्रिप्ट राइटिंग उन्होंने किया हुआ है, तो यानी काफ़ी कुछ काम करती हैं, ऑथर हैं, स्क्रीन राइटर हैं, साथ ही साथ ओटीटी प्लेटफॉर्म पर इलीगल सीजन टू भी उन्होंने लिखा हुआ है, साथ ही और भी इनकी वेब सीरीज़ है, उनसे ही हम जानेंगे। ये हैं पौड़ी के एक छोटे से गांव सुमाड़ी की रहने वाली AdvaitaKala, जिनसे आज हम मुलाकात करवाने वाले हैं। अद्वैता जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका उत्तराखंड Tak में।
धन्यवाद सरिता, बहुत ही अच्छा लग रहा है यहाँ आज आपसे बातचीत करके।
जी आ, मेरा सबसे आप, सबसे पहले जो आपसे सवाल होगा वो यही, क्योंकि कहते हैं कि आ, पलायन हो रहा है उत्तराखंड से, लेकिन पलायन करके जो आप कमाल आपने किया है ये बिल्कुल मतलब तारीफ के काबिल है। तो थोड़ा सा ये बताइए कि आपकी ये जो जर्नी थी इस सेक्टर में आने की, जो आपने बॉलीवुड में भी धमाल मचाया, अब आप ओटीटी प्लेटफॉर्म पर भी हम देख रहे हैं कि आपकी कुछ सीरीज़ हैं, तो थोड़ा सा एक ये मतलब कैसे आपके मन में आया कि आपको जो है इस लाइन में ही काम करना है, ये ड्रीम मतलब कैसे शुरू हुआ?
जी बिल्कुल, मैं पहले तो ये कह दूं कि पलायन की बात आपने बहुत अच्छी शुरुआत में ही छेड़ दी, क्योंकि मैंने तो रिवर्स पलायन किया है। मैं बाहर रहती रह, रही हूँ पूरी जिंदगी और अब मैं लौट के Dehradun में आ गई हूँ।
ओके।
तो मेरा रिवर, मेरी रिवर्स माइग्रेशन की कहानी है।
<laughs>
और यही आपको बताता है कि उत्तराखंड में इतना बदल रहा है और इतनी अच्छी चीजें हो रही हैं कि अब बड़े-बड़े शहरों में दुनिया भर में रहने के बाद ये लगता है कि अब आ, अब लौट चले।
हम्म।
तो <laughs> घर की बात अलग ही होती है।
फाइनली हम्म।
पर uh, मैं अपनी कहानी अगर आपको बताऊं तो uh, मैंने सबसे पहले पुस्तक एक लिखी, uh, ये अंग्रेजी में प्रकाशित हुई और uh, भारत में पुस्तक का नाम था ऑलमोस्ट सिंगल, और इसका अनुवाद फ्रेंच में हुआ, मराठी, हिंदी, अन्य लैंग्वेजों में हुआ।
ओके। ओके।
और ये पुस्तक लगभग दो लाख कॉपीज इसने इसने सेल की, तो बहुत ही बड़ी बेस्ट सेलर बन गई।
हम्म।
उसके बाद जब और ये मेरी पहली नॉवल थी और ये अमेरिका में भी प्रकाशित हुई, कनाडा में भी, फ्रांस में भी।
ये आपकी पहली नॉवल थी?
तो काफी आ, मैं कहती हूँ कि इसका किताब छोटी सी किताब थी पर इसने काफी ट्रैवल कर लिया। तो उसके बाद
तो ऑलमोस्ट सिंगल ये जो किताब आपने लिखी थी, थोड़ा सा इसके बारे में अभी बीच में रोक रही हूँ, थोड़ा सा बताइए कि मतलब इतनी जो सेल हुई है तो ऐसी क्या बात थी, क्या कहानी थी? अगर बढ़िया लगी तो हो सकता है कि मेरा भी इंटरेस्ट जगे तो मैं भी पढ़ूं।
<laughs> बिल्कुल पढ़िएगा सरिता।
<laughs> हम्म।
ये actually like the name suggest, ये कहानी एक सिंगल लड़की की थी। और मेरा uh, मुझे ये लगता था कि हमारे देश में हम हमने इतनी प्रगति की है और हम लोग तो पहाड़ से आते हैं तो हमें uh, लड़कियां होने के अलावा बहुत uh, के बावजूद I should say हमें बहुत ही सब स्वतंत्रता मिलती है, तो हमारा एक्सपीरियंस अलग होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
पर अगर आप कुछ और भाग्य हमारे राज्यों में देखें हमारे देश के, तो काफी लड़कियों को दबा के काफी रखा जाता है आज भी, डिस्पाइट ऑल द प्रोग्रेस।
बिल्कुल। हम्म।
तो मुझे यही लगा कि ये ऐसी अजीब विडंबना होती है, जैसे आज आज की जो पीढ़ी है, इससे ज्यादा महिलाएं वर्कफोर्स में नहीं रही हैं जितनी अब हैं, और लड़कियां अपने घर छोड़ के जा रही हैं, छोटे शहरों छोड़ के जा रही हैं, बड़े शहर जा रही हैं, वहां पे अपनी जिंदगी बना रही हैं, करियर बना रही हैं।
हम्म। हम्म।
हाँ, कभी-कभी किसी के साथ प्यार भी हो जाता है।
हम्म।
तो मुझे ये जो कॉन्फ्लिक्ट रहता है हमारी हमारे दिमागों में, हमारी हमारे समाज में, इसके बारे में मुझे लिखना था कि आज महिलाएं मॉडर्निटी और अपनी वैल्यूज को साथ लेके कैसे आगे बढ़ रही हैं और उसमें कॉन्फ्लिक्ट क्या होता है, उसमें एडवांटेजेस क्या होते हैं।
हम्म। हम्म।
तो मैंने एक ये कहानी उस नजरिए से लिखी और मैंने थोड़ा अलग किया। मैंने सोचा कि मुझे ऐसी कहानी नहीं लिखनी जहाँ पे मैं किसी को सीख दे रही हूँ कि आप ये करिए या वो ना करिए।
ओके।
मैंने ये कहानी ह्यूमर के साथ लिखी, खूब हंसी मजाक के साथ।
हम्म।
तो मैं मुझे लगा कि अगर हंसी मजाक के साथ हम एक्चुअली कम्युनिकेट कर सकते हैं कि आजकल की महिलाओं का चैलेंजेस क्या होते हैं।
ठीक।
आप देखते हैं हमारे हमारी इतनी, आप तो न्यूज में हैं तो आप आप जानती
हम्म।
बिल्कुल बिल्कुल।
ही हैं कि जब भी कोई हादसा होता है, बलात्कार होता है, कुछ भी होता है, सबसे पहला सवाल होता है कि लड़की क्या क्या कर रही थी वहां, क्या कपड़े पहन रही थी।
हम्म।
तो ये जो मानसिकता है, इस मानसिकता के साथ हमें लड़ना है।
हम्म।
और ये किताब मेरा एक ये प्रयत्न था कि देखिए आज की महिलाएं काम करती हैं, बाहर निकलती हैं, रेस्टोरेंट जाती है, प्यार में कभी-कभी प्यार भी हो जाता है। इसकी इसका इसका ये मतलब नहीं है कि उनके वैल्यूज नहीं है।
हम्म।
और uh, मेरी यही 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 प्रयत्न था।
करेक्ट।
और इस uh, किताब के माध्यम से मुझे लगा है कि काफी हद तक ये जो मेरी मैसेज थी ये लोगों तक पहुंची, क्योंकि इतनी लड़कियों ने मुझे और उनकी माओ ने भी मुझे फोन करके बोला या मिल जब मिली तो कहा कि ये बिल्कुल हमारी कहानी है, बिल्कुल हम लोग भी ऐसी बातचीत करते हैं, क्योंकि हमारी पीढ़ी ऐसी है, आप तो मेरे से थोड़ी बहुत छोटी है, पर हम लोगों की पीढ़ी ऐसी है कि हमारी माओ ने घर बैठ के घर संभाला, पर उनकी ये बड़ी इच्छा थी कि मेरी बेटी जाके कुछ करेगी।
हम्म। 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 हम्म।
और हमें तो ऐसे ही I think I do I think आपके साथ भी यही हुआ होगा कि हमें तो ऐसे ही पाल पोस के बड़ा किया कि तुम आगे बन जाके कुछ अपनी जिंदगी के साथ करना।
बिल्कुल।
तो यही वैल्यूज, मेरे खुद के वैल्यूज मैंने इस किताब में लिखे।
हम्म। ठीक है, फिर आगे आ, कैसे फिर जर्नी बढ़ी, आप कंटिन्यू वहां से करें।
तो ये जब ये किताब बहुत सफल हो गई ऑलमोस्ट सिंगल, उसके बाद बॉलीवुड ने थोड़ा सोचा कि ये नई राइटर आई हैं, इनकी किताब इतनी दुनिया भर में फैली है, तो इनसे थोड़ी बातचीत बढ़ाए।
हम्म।
तो मुझे ऑफर्स आने लग गए।
हम्म।
पर पहली ये लगभग 2008-9 की बात थी, और उस समय जो ऑफर्स, पहले तो ऐसे ऑफर्स आए कि इस किताब की फिल्म बना लें, पर वो था दौर आइटम गर्ल का।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मुझे थोड़ी आशंका थी कि क्या हिंदी फिल्म इंडस्ट्री या बॉलीवुड जस्टिस कर पाएगी, क्योंकि ये एक किताब है जो लड़कियों के लिए <coughs> लिबरेटिंग हुई है।
हम्म।
ऐसी ऐसी किताब है जिसके माध्यम से लड़कियां कह सकती है कि हाँ, ये हमारी जिंदगी है और हम इस जिंदगी को अपनी सच्चाई से, अपने ट्रूथ से जीना चाहते हैं।
हम्म।
पर बॉलीवुड का तो उस समय का दौर आइटम सॉन्ग्स का था और मुझे लगा कि अभी भी महिलाओं को इस तरह से दर्शाया जा रहा है बड़े पर्दे पे, जहां मुझे एज अ राइटर मुझे कंफर्ट नहीं था कि ये किताब वो उस तरीके से, इस किताब का अनुवाद बड़े पर्दे में उस एसेंस के साथ होगा या उस निचोड़ के साथ होगा जिससे मैंने ये किताब लिखी।
हम्म।
तो मैं नहीं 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 बोलती गई और एक को नहीं, काफी लोगों को मैंने नहीं नहीं बोला।
ठीक। हम्म।
और मैं उस समय दिल्ली में रहती थी, तो मुझे एनीवे बॉलीवुड का उतना उतनी समझ नहीं थी।
<laughs> ओके।
फिर मुझे सिद्धार्थ आनंद, जिन्होंने वॉर फिल्म बनाई है और अभी शाहरुख के पठान फिल्म वो उसका निर्देशन कर रहे हैं, तो फिर उन्होंने मुझसे संपर्क किया, उन्होंने मुझसे ईमेल किया।
हम्म।
और उस टाइम मैं कॉर्पोरेट वर्ल्ड में भी थी, तो मुझे वो माध्यम अच्छा लगा कि कोई बॉलीवुड में ईमेल कर रहा है, प्रोफेशनली अप्रोच कर रहा है कि देखिए मैं चाहता हूँ कि आ, मैंने आपकी किताब पढ़ी है और मैं चाहता हूँ कि हम एक दूसरे के साथ काम करें।
हम्म।
तो फिर मैंने उनके साथ फिर कहा ठीक है, ये मेरा नंबर है।
हम्म।
फिर बातचीत हुई। थोड़ा क्रिएटिव फील्ड में ये होता है सरिता कि अनलाइक कॉर्पोरेट वर्ल्ड में आपको हर तरीके के लोगों के साथ काम करना ही पड़ता है, वो कभी मजबूरी होती है।
हम्म।
अगर आपको अपना बॉस पसंद आए ना पसंद आए, कॉलीग पसंद आए ना पसंद आए, जूनियर आए, तो यू हैव नो चॉइस।
बिल्कुल।
पर क्रिएटिव फील्ड में सिंकिंग uh, बहुत इंपॉर्टेंट होती है।
हम्म।
कोई ऐसा प्लेटफॉर्म आप दोनों के बीच में कॉमन होना चाहिए जिसके जिसपे आप खड़े होके कुछ क्रिएट कर सकते हैं, कुछ बना सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो मुझे लगा कि सिद्धार्थ आनंद और मेरे साथ जो आ, हमने जो बातचीत की उसमें कनेक्शन हमारा अच्छा रहा। तो फिर मैंने कह दिया हाँ हम काम करेंगे।
हम्म।
और उसके बाद अनजाना अनजानी आई, वो प्रियंका और रणबीर की कहानी थी, वो दोनों फिल्म में लीड एक्टर्स थे, न्यूयॉर्क में शूट हुई और उसके गाने बहुत चर्चा में रहे जब वो रिलीज हुई थी।
बिल्कुल, हाँ जी।
फिर एक के बाद एक होता गया और फिर कहानी फिल्म आई। कहानी से तो आ, मुझे बहुत ये पता नहीं आपको दिख रहे हैं कि नहीं, स्क्रीन अवार्ड, <laughs> जी अवार्ड, सब काफी <laughs>
हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल। बेस्ट स्टोरी अवार्ड आपको कई सारे मिले हैं, स्क्रीन अवार्ड जो है, स्टार गिल्स अवार्ड, जी सिने अवार्ड, पूरा मतलब लंबी चौड़ी लिस्ट है आपके अवार्ड्स की तो यहाँ पर।
बहुत अवार्ड्स मिले। और आ, मुझे बहुत ही आश्चर्य हुआ कि इतनी छोटी फिल्म जिसका छो, कितना छोटा बजट, फीमेल सेंट्रिक सब्जेक्ट, और वो भी एक फीमेल सेंट्रिक उस दौर में जब डर्टी पिक्चर और आइटम सॉन्ग्स चल रहे थे, तो एक फीमेल जो गर्भवती थी उसके अलावा उसके बावजूद मैं कहूँ <laughs> लोगों ने ऐसा उस फिल्म को बिल्कुल एम्ब्रेस किया और उसको सपोर्ट किया।
हम्म। यस।
तो मुझे मुझे ये सीख मिल गई कि कंटेंट लोग चाहते हैं, उनको मिलता नहीं है।
हम्म। तो ये आ, कहानी, ये जो मूवी थी, इसको लिखने का कैसा आइडिया आपके मन में आया? मतलब क्योंकि जिस तरह से आपने जो अपनी पहली किताब बताई वो भी ए, आ, मतलब वुमेन सेंट्रिक कहानी, जो पिक्चर ये भी वुमेन सेंट्रिक, तो आ, बिल्कुल जिस तरह की आपकी सोच है, जो आपके विचार हैं, वो मतलब फिल्मों में यहाँ पे झलकते हैं, स्क्रीन पर झलकते हैं। तो इसका आइडिया कहानी का कैसे आया था?
वो सुजॉय घोष जो उसके निर्देशक थे, उनके साथ बातचीत में उनके कुछ कुछ पांच छह आइडियाज थे और इनमें से एक ये था, पर ये बहुत ही बारीक आइडिया था, उसमें कोई और ही एंगल था।
हम्म।
तो तो पर इसमें कुछ बात थी जो मुझे लगा कि हाँ इसमें पोटेंशियल है।
हम्म।
और आपने बिल्कुल सही कहा, मेरा मेरा जो वर्क है और मेरे जो बॉडी ऑफ वर्क है वो ज्यादातर फीमेल सेंट्रिक ही रहता है।
हम्म।
जैसे इलीगल जो अभी हाल ही में आई है, मेरे मेरे लेटेस्ट जो वूट पे चली थी और काफी अच्छा किया उसने भी, वो भी एक फीमेल लॉयर के बारे में है, उसकी जर्नी के बारे में है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मुझे लगता है कि महिलाओं की कहानियों को बताना इस दौर में बहुत ही इंटरेस्टिंग है, क्योंकि थोड़ा बहुत हम लोग बहुत पहले कदम ले रहे हैं।
हम्म। हम्म।
आप समझ रही हैं, जैसे अभी बहुत चैलेंजेस हैं, जैसे सीईओज को अगर आप गिने तो बहुत ही कम होंगी जो होंगी जो फीमेल होंगी, एक दूसरा जो किसी परिवार से ना हो।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
तो अभी भी बहुत चैलेंजेस है वर्किंग लाइफ में, अभी भी मैरिटल लाइफ में बहुत चैलेंजेस हैं, क्योंकि महिलाएं
हम्म।
हम्म।
काम कर रही है पर फिर भी जाके घर का पूरा संभालती हैं, परिवार को संभालती है, तो वो डिवीजन ऑफ लेबर घर पे भी नहीं हो रहा, तो तो बहुत प्रेशर्स रहते हैं।
हम्म। हम्म।
तो मुझे तो मुझे फीमेल एक्सपीरियंसेस स्टोरीज तो एनीवे मुझे बहुत ही रोमांचक लगती हैं और मैं इनको कह, बताना चाहती हूँ। कहानी के साथ ये बात थी।
और आप, हाँ, आपने एक सही बात कही कि आ, क्योंकि आ, कई सारी फिल्में बॉलीवुड की हम भी देखते हैं, मान लीजिए फॉर एग्जांपल दबंग की मूवी आती है, जैसे उसके भी और भी पार्ट आते हैं, इसमें अ, अगर कोई लीड रोल की बात की जाती है तो सिर्फ सलमान खान सलमान खान देखेंगे, लेकिन जो एक्ट्रेस होती हैं, मतलब इस तरह के और भी फिल्मों की जस्ट मतलब एग्जाम्पल दिया, तो आ, मतलब हीरोइन जो है छुप जाती हैं, मतलब उनका जो एक रोल होता है कहीं ना कहीं वो भी चाहती हैं कि उनका भी एक स्ट्रांग वहाँ पे रोल हो, उनको अच्छी भूमिका वहाँ पर दी जाए, लेकिन क्यों पता नहीं कि ज़्यादा से ज़्यादा जो कहते हैं क्रेडिट कह लीजिए, पूरा जो चीज़ें हैं वो एक हीरो लेकर चला जाता है।
ठीक है, लेकिन जो
लेकिन आपकी जो पिक्चर्स हैं, जो आपकी बुक कह लीजिए या जो भी आप ओ टी टी प्लेटफॉर्म पे जो आपने इलीगल आपका सीज़न टू भी आ गया है, तो इसमें सारी की सारी आपकी फीमेल सेंट्रिक हैं। अब कहानी को लेकर आप कुछ कह रही थी।
हाँ बिल्कुल, मैंने इनफैक्ट उस टाइम इंटरव्यूज भी हुए थे और मैंने कहा था पत्रकारों को कि विद्या हीरो है फिल्म की। और मैं ट्रूली ये बिलीव करती हूँ, और मैं जब कैरेक्टर लिखती भी हूँ तो मैं वही सोच के लिखती हूँ।
हम्म।
मुझे ये नहीं लगता कि महिला है या कमर्शियल्स क्या होंगे या चलेगी या बॉक्स ऑफिस ओपनिंग, मुझे ये इन चीजों की परवाह है ही नहीं।
हम्म।
मैं लिखती हूँ सोच के ये किरदार हीरो है फिल्म का, हीरोइन है फिल्म की, जो भी हो आप किसी भी जेंडर में देखना चाहें, पर ये है जो मुख्य भूमिका फिल्म की है, ये इसी कैरेक्टर की है।
हम्म।
तो मैं उस अंदाज में, उस सोच के साथ लिखती हूँ और कहानी के साथ भी मैंने वही किया। और एयरलाइन जो मेरा शो था स्टार प्लस पे आया था, वो भी एक फीमेल पायलट के बारे में, और वो भी पांच छह साल पहले था।
हाँ जी। हाँ जी।
आजकल फीमेल पायलट्स की बहुत बातचीत होती है और और वो सैन फ्रांसिस्को फ्लाइट और वुमेन्स डे पे पूरी फीमेल क्रू जाता है। और सात छह सात साल पहले मैंने लिखी कहानी अबाउट अ फीमेल पायलट को कि अ, मुझे बस लगा कि ये अभी भी ऐसी प्रोफेशंस हैं जहां पे महिलाओं को जगह नहीं मिलती, और पायलटिंग का ऐसा प्रोफेशन है क्योंकि अगर आप पायलट से बात करो, पुरुष हो या महिला हो, वो आपको बताएंगे कि ये हमारे जहन में है, हम बहुत जिंदगी भर हमें प्लेन उड़ाना था और हवा हवाओं के साथ और बादलों के साथ, बड़ी पोइटिकली बताते हैं आपको उनको क्यों ये पैशन है फ्लाइंग।
बिल्कुल।
तो मैंने कहा अगर पुरुष को हो सकता है तो महिला को भी हो सकता है।
हम्म।
पर एक इशू ये है कि फ्लाइट ट्रेनिंग का कॉस्ट बहुत ही महंगा है और इसकी वजह से बहुत बायस आ जाता है उसमें।
हम्म।
लोग सोचते हैं कि अरे लड़की है, पायलट बनेगी, फिर शादी हो जाएगी, प्रेग्नेंट हो जाएगी, फिर कहाँ प्लेन उड़ाएगी, तो इतने पैसे क्यों खर्च करें।
हम्म। हम्म।
तो मेरा ये मन था कि अगर कोई चीज इतनी अंदरूनी हो, जैसे रूह की आवाज हो, तो उसको हम कैसे नकार सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसलिए मैंने वो शो लिखा। तो मेरे लिए ये, मैं मैं एंटरटेनमेंट में बहुत विश्वास करती हूँ, मैं किसी को ज्ञान नहीं देना चाहती हूँ, पर सर्टनली जब मैं सब्जेक्ट्स चूज करती हूँ उनके माध्यम से कुछ ना कुछ मैसेज तो जाना चाहिए।
हम्म। दूसरा, आप हम इसी तरह से हम देखते हैं कि कंगना रनौत का थोड़ा सा नाम मुझे याद आ गया यहाँ पर, क्योंकि ज-, उनकी जो फिल्में मैंने देखी हैं वो भी कहीं ना कहीं आपके ही उस मतलब सोच से मिलती जुलती हैं, क्योंकि फिल्म का हीरो, अ, जैसा कि अभी, अ, झांसी की रानी को लेकर मणिकर्णिका जो उनकी आई थी और, और भी सारी जो उनकी मूवीज़ रही हैं वो भी कुछ ऐसी रही हैं। और हमने देखा है कि जैसे, अ, बड़े-बड़े हीरोज़ हैं जो आज काफ़ी बॉलीवुड में नामी हैं, उनके साथ वो, अ, काम करते नहीं दिखती हैं। तो क्या यही वजह आपको लगती है कि कंगना रनौत जो है वो हीरो, ज़्यादा नामी हीरोज़ के साथ काम नहीं करती हैं?
मुझे लगता है कि वो तो एक, एक तो बिल्कुल केस तो वो तो हो ही सकता है, क्योंकि क्या होता है कि जब बड़े सुपरस्टार, मेल सुपरस्टार्स फिल्मों में होते हैं तो सब कुछ उन पे केंद्रित होता है।
आपका फिल्म का बजट भी ओवर सिक्सटी परसेंट उनके रेम्यूनरेशन में ही जाता है।
हम्म।
तो आजकल में जब फिल्में इतनी धड़ाधड़ फ्लॉप हो रही हैं ये बड़े बड़े हीरोज के साथ, मुझे लग रहा है ये बहुत ही सटीक मैसेज है इंडस्ट्री के लिए कि देखिए आप कहानी पे फोकस करिए, कैरेक्टर्स, किरदारों पे फोकस करिए, या यानी कि स्टार पावर पे।
हम्म। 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 हम्म।
तो बॉलीवुड का पूरा जो फोकस रहा है वो स्टार पावर रहा है, लार्जर देन लाइफ।
हम्म।
और अब वो दौर मुझे लगता है खत्म हो गया है। और मैं कंगना रनौत को सराहती हूँ क्योंकि उन्होंने अपने पैसे डाल के ये फिल्में बनाई हैं।
हम्म।
वो हिम्मत की बात होती है क्योंकि ये बहुत ही अनप्रिडिक्टेबल फिल्म इंडस्ट्री है।
हम्म।
कभी काम होता है, कभी नहीं होता है, कभी चल जाती है, कभी फ्लॉप हो जाती है।
बिल्कुल।
आप कौन सोचता कि आमिर खान आमिर खान की फिल्म जो पिछले तीस साल से रूल कर रहे हैं बॉलीवुड से, पहली फिल्म से लेके, उनकी फिल्म इतनी बड़ी फ्लॉप होगी।
हम्म।
तो कोई गारंटी नहीं है इस इंडस्ट्री में।
हम्म।
तो मुझे तो लगता है कि कंगना को कुछ फिल्में बनानी थी, उनको एक एक्टर, एक आर्टिस्ट के रूप में अपने आप को प्रेजेंट करना था एक सर्टन वे में, और उन्होंने अपना अपना पैसा लगा के वो किया और वो फिल्में चली भी, उनको अवार्ड्स भी मिले। तो मुझे लगता है कि वो बिल्कुल इन वन सेंस मार्गदर्शन भी कर रही हैं हमारे लिए, क्योंकि हम लोग पार्ट ऑफ अ टीम है, थोड़ा और मुश्किल हो जाता है क्योंकि इतने लोग आ जाते हैं और इतनी खींचतान होती है कि ये मत करो वो मत डालो, पर फिर भी हम मैनेज तो कर रहे हैं।
ठीक है। हम्म। बिल्कुल, बहुत रिस्की होता होगा कि बिल्कुल जैसा आपने कहा कि बिल्कुल अनप्रेडिक्टेबल कि पता नहीं ये पिक्चर चलेगी या नहीं चलेगी। आप लेकिन आपकी जो विचार हैं, जो सोच है, आप बस वो मतलब चीज़ कर देती हैं, ये नहीं देखती हैं कि ये फ्लॉप होगी या हिट होगी, आप बिल्कुल उस चीज़ में नहीं जाती हैं। लेकिन कहीं ना कहीं जो बाकी डायरेक्टर्स वगैरह होते हैं तो वो ये सारी चीज़ें सोचते ही होंगे। दूसरा मेरा एक सवाल आपसे यहाँ पर ये है कि आप जो है पिक्चर्स की जो कहानियाँ यहाँ पर लिखती हैं, स्क्रीन प्लेस जो करवाती हैं, इंस्ट्रक्शन भी देती होंगी कि कैसे वो स्क्रीन पर प्ले करना है जो एक्टर्स होते हैं, तो कितना मुश्किल होता है क्योंकि जो आपने सोचा है, जिस हिसाब से आपने लिखा है, उन सारी चीज़ों को, उन लाइंस को ठीक से पढ़वाना, वो सारा एक फील कैसे एक्टर्स और जो एक्ट्रेसेस हैं ये ला पाते हैं, कितना मुश्किल होता है ये आपस में मैनेज करना?
बहुत ही मुश्किल। और मुझे ये सीख अपनी पहली फिल्म से मिल गई क्योंकि मैंने बहुत सीन्स लिखे थे, क्योंकि ये दोनों, अगर आपने फिल्म देखी हो, प्रियंका और रणबीर के कैरेक्टर्स थे वो दोनों खुदकुशी करना चाह रहे थे, तो काफी डिप्रेस स्टेट में थे जिंदगी के, और उन, उनकी ये सोच थी कि हम अब बस कुछ दिन के ही मेहमान हैं, तो जिंदगी पूरी तरह से जी लो।
हाँ। हम्म।
तो उसमें वो बहुत डीप कॉन्वर्सेशंस होती थी, कभी बियर पी रहे हैं, बहुत बात एक से दूसरे से बड़ी घनिष्ठता से बात हो रही है, जो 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 चीजें हम प्रोबेबली सालों में, सालों के बाद किसी के साथ शेयर करें, वो लोग, उनका ये ऐसी परिस्थिति थी लाइफ की कि वो एक दो दिन के बाद ही सबके सब बता रहे थे एक दूसरे को।
हम्म। हम्म।
तो मैंने वो सीन्स लिखी थी रात की, क्योंकि मुझे लगा कि रात के अंधेरे में एक थोड़ी सी वो माहौल बन जाता है, एक इंटीमेसी सी सॉर्ट्स आ जाती है जहां पे आपको लगता है कि कोई है नहीं, कोई सुन नहीं रहा।
हम्म। ओके। हम्म।
नहीं तो दिन में ऐसा लगता है कि पूरी दुनिया पे की नजर आप पे है। तो मैंने नाइट के सीन्स लिखे थे।
हम्म।
अब क्या हुआ, ये विंटर में न्यूयॉर्क में शूटिंग चल रही थी उसके, और हमारे जो सिनेमाटोग्राफर थे, बहुत ही अच्छे सिनेमाटोग्राफर हैं, मेरे दोस्त भी हैं, पर वो साउथ इंडिया के थे, तो उनसे <laughs> सर्दी झेली नहीं पा रही थी।
जी। हम्म। <laughs>
तो जब मैंने फिल्म देखी, मैंने देखा कि वो सारे रात के सीन्स डे सीन्स बन गए। और मैंने कहा वो बाप रे, ये, ये इतने पागल लगते हैं कि शराब पी रहे दिन, दिन में बात बात कर रहे हैं ऐसी हेवी हेवी बातें, तो लोग इनको पागल सोचेंगे, इनको इनके साथ सिंपथी नहीं होगी।
ओके।
<laughs> तो और वही कुछ हुआ।
हम्म। बिल्कुल।
तो ये छोटी छोटी चीजें होती है, पर ये पूरा मूड सीन का बदल देती हैं, और ये अनफॉर्चुनेटली राइटर के हाथ में नहीं है।
हम्म। ओके। मतलब वही मैं कही बहुत ही टफ होता होगा क्योंकि अ, कुछ आपने सोच के लिखा है, कुछ वो कर रहे हैं, तो बहुत ही मतलब बहुत दिक्कत होती होगी ये सारी चीज़ें करवाने में। अ, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं।
आई आई सरिता, आई रिलेटेड टू, जैसे जब आप बच्चे को पैदा करके बड़ा उसको पाल पोस <laughs> बड़ा करे और फिर कॉलेज के लिए बाहर छोड़ दे, तो आपको नहीं पता वो क्या कर रहा है।
हाँ। हम्म।
बस आपको ये लगता है कि अगर मैंने उसके संस्कार ठीक रखे हैं तो वो ठीक निकल आएगा।
क्या कर रहा है,
वही है कहानी।
ठीक ही निकल आएगा।
हाँ।
ठीक है। अ, खैर अ, एक और आपका ये तो हमने देखा कि आपने अ, छोटा पर्दा, बड़ा पर्दा, ओटीटी तीनों जगह पर आपने अ, मतलब इतना काम किया है। एक और अलग आपका रूप यहाँ पर देखने को मिलता है कि आप अपनी कहानियों के माध्यम से अ, फीमेल को लेकर बहुत ज़्यादा सोचती हैं, काफ़ी कदर उनकी लाइफ की करती हैं। और दूसरा हमने यहाँ पर ये भी देखा कि आपने कोरोना टाइम में एक प्रोजेक्ट भूली जो है शुरू किया था। तो एक आप धरातल पर भी एक तो अपनी जो है स्क्रीन प्लेस के माध्यम से भी आप अपना जो नेचर है वो दिखाया आपने, लेकिन सेकंड जो आपका कोर नेचर है कि आप हेल्पफुल भी हैं वुमेन के लिए, तो ये चीज़ें आपने पहाड़ में की हैं, तो थोड़ा सा ये बताइए पहाड़ की महिलाओं को लेके थोड़ा सा कैसे कैसे दिक्कतें होती, कोरोना काल में आपने जो प्रोजेक्ट शुरू किया था प्रोजेक्ट भूली, इसके बारे में भी दर्शकों को बताएं।
जी, प्रोजेक्ट भुल्ली मैंने अपनी एक स्कूल फ्रेंड के साथ शुरू किया। हमने, जैसे मैं बता रही थी आपको पहले, Dehradun में पढ़े पढ़े हैं, तो बचपन से हमारी दोस्ती है। और उनके भाई अभिनव बिंद्रा हैं जो ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट हैं।
जी जी
तो वो मेरी फ्रेंड है दिव्या बिंद्रा कपूर, और उनके साथ हमें लग रहा था उसको भी कोरोना हो गया, और वो मुझे कह रही थी कि मुझे कोरोना हो गया है फिर, और इतना इतना बुरा हाल हो रहा है, मैं बस सोच रही हूँ कि और लोगों के साथ क्या हो सकता है जिनके पास पैसे ना हो या you know all the other things that happen.
बिल्कुल बिल्कुल।
कि ये एक ऐसी बीमारी थी जो सबको इफेक्ट कर रही थी, आपके पास पैसे हो ना हो, कहाँ पे रहते हो, किस पार्ट में दुनिया में, देश में।
हम्म।
तो फिर बातचीत में मैंने उससे कहा कि देखो पहाड़ों में तो मुझे तो डर लग रहा है, क्योंकि यहाँ पे दिल्ली में बैठे बैठे ऑक्सीजन नहीं मिल रहा, ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा।
हम्म।
आपको तो पता है सरिता, आपने तो कवर किया होगा क्या हाल, क्या हाल था।
बिल्कुल।
तो आ, मैं कहा मुझे पहाड़ों का बड़ा डर लग रहा है, क्योंकि वहां तो नॉर्मल टाइम्स में कुछ ऐसी जगहें हैं, ऐसे गांव हैं जहाँ पे सड़क नहीं है, और कि हम तो देखते रहते हैं वीडियो।
हम्म। हॉस्पिटल्स के लिए भी काफी जद्दोजहद करनी पड़ती है वहां पर, अभी भी इवन।
बहुत, हाँ, अभी भी नॉर्मल टाइम में ऐसा होता है।
हम्म।
तो, तो मैंने कहा वहां पे कुछ करते हैं जो थोड़ा बहुत।
हाँ।
तो फिर हमने फिर फंड रेजिंग कैंपेन शुरू किया। हमारे पास एनजीओ भी नहीं था, तो हमने अभिनव बिंद्रा जी ने हमें बहुत सहायता दी इसमें।
हम्म।
उन्होंने अपना एनजीओ का कहा कि ठीक है आप लोग फंड्स मेरे एनजीओ में ले लीजिए। और क्योंकि हमें, हमको बस कुछ करना था, और हमने दो दिन में प्लान किया और कहा कौन एनजीओ बनाएगा, कौन ये करेगा, क्या, बस इसको नाम दे देंगे तो लोग को पता है कि ये है प्रोजेक्ट और आप लोग इसमें हमारी सहायता कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो वहां से फिर हमने फंड कलेक्शन दिया, खुद अपने पैसे डाले। फिर हमने पैकेज, केयर पैकेजेस बनाए, उसमें ऑक्सीमीटर था, स्टीमर्स थे, हमने छाता भी डाल दिया <laughs> क्योंकि बारिश इतनी होती है आजकल, इतनी बारिश हो रही है।
हम्म। हम्म। ओके।
फिर लंग एसोसिएशन से हमने, उन्होंने हमें पैकेट दवाई का दिया जो तीन दिन का पहला कोर्स होता है, तो वो डाला। बच्चों के लिए जो सिरप अलग से आता था विदाउट अल्कोहल, उसको भी किया। तो ऐसे ऐसे हमने सैनिटाइजर, मास्क वास्क तो था ही उसमें, और थर्मोमीटर, थर्मोमीटर, डिजिटल थर्मोमीटर, तो ऐसा केयर पैकेज जो हम लोगों को बताया जा रहा था कि आप लोग ये रखिए घर पे कि आप थोड़ा ट्रैक कर सकते हैं ऑक्सीजन लेवल, टेम्परेचर, ये सब।
हम्म।
तो हमने कहा ये हम भेज भी दिया और मुझे इतना अच्छा लगा सरिता। हम तो बहुत, बहुत ही सादा विलेजेस में, टिहरी और पौड़ी में हम लोग ने डिस्ट्रीब्यूट किया, पर हमने किसी को कहा नहीं कि आप ऐसे डिस्ट्रीब्यूट करें या वैसे डिस्ट्रीब्यूट करें। मैंने जैसे अपने गांव सुमाड़ी में भेजा तो वहां के प्रधान से मेरी बातचीत चलती रहती है, तो हम खुद नहीं जा सकते थे, तो हमें उन जगहों भेजना था जहाँ पे कोई विश्वसनीय व्यक्ति हो।
हम्म। हम्म।
तो वहां पे जब हमने भेजा तो हमने गांव के लिए भेजा, और उन्होंने मुझे बोले इतने, इत, बोला कि इतने लोग हैं गांव में, तो सरिता, मुझे इतना अच्छा लगा, उन्होंने खुद ब खुद जितने चाहिए थे अपने गांव के लिए, सुमाड़ी के लिए, वो रखे।
हम्म। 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 जी।
तो उन्होंने ऐसा बैलेंस किया, देखो ऑक्सीमीटर अगर है तो हम लोग दस ही रख लेते हैं, ये नहीं कि हर परिवार को एक मिले, जिस जिस प्लानिंग के साथ हमने भेजा था।
हम्म। हम्म।
और फिर उन्होंने बाकी ऑक्सीमीटर्स को और गांव में छोड़ा, और ऐसे हमारी कवरेज पचास से ऊपर गांव में हो गई।
हम्म। हम्म।
और मुझे इतना अच्छा लगा कि इतना बड़ा दिल है, जहां पे हमारे शहरों में लोग ऑक्सीजन को होर्ड कर रहे थे, वो खान मार्केट इतना बड़े बिजनेसमैन उसने ऑक्सीमीटर्स को क्या क्या रेट्स पे बेच रहे थे, चार गुना प्राइस पे, पांच गुना प्राइस पे, डेस्परेट लोगों को।
Very good. हम्म।
वो ही हमारे उत्तराखंड के गांव में खुद ब खुद, मैंने कुछ नहीं कहा, उन्होंने खुद ब खुद जितना उनकी उनकी जरूरत थी उतनी रखी और बाकी और गांव में फैलाया।
हम्म।
तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा और मुझे अब लगता है कि कुछ और भी करना चाहिए, थोड़ा सेटल डाउन हो जाए, थोड़ी चीजें सामान्य हो जाए, फिर बिल्कुल मैं और काम करूंगी गांव में।
हम्म।
मुझे तो बहुत ही मन है और मेरा प्रयत्न है, मैं इसलिए इसलिए लौटी भी हूँ यहाँ कि दिल्ली में बैठ के तो जब बाढ़ आई, जब कोरोना आया तो दुख तो होता है और थोड़ा बहुत जो कर सकते हैं कर सकते हैं, पर अगर यहाँ Dehradun से और काम हो सकता है और और मैं मुझे लगता है कि यही मेरा परिवार है ना, मैं शादीशुदा हूँ ना बच्चे हैं ना कुछ है, और लेखक हूँ तो ज्यादा समय एकांत में बिताती हूँ, ऑलमोस्ट सिंगल हूँ, तो मेरा परिवार ही लोग हैं और ऐसे परिवार बढ़ता है जब आप लोगों से कांटेक्ट में आते हैं और उनके दुख में।
ऑलमोस्ट सिंगल है। <laughs> ओके। ओके। तो सिंगल क्यों, आपने शादी शादी क्यों नहीं की?
कोई मिला ही नहीं तो क्या करे।
<laughs> इतनी टैलेंटेड, इतनी खूबसूरत, इतनी अच्छी है, आपको कोई मिला नहीं, ऐसे कैसे हो सकता है?
<laughs> अब होता है, भगवान ने सोचा कि इनको इनको एक परिवार काफी नहीं है, इनको बहुत बड़ा परिवार होना चाहिए, तो इनको सिंगल ही रखते हैं।
ये ये सब मैं बिलीव नहीं करती कि ओ। और आप अपनी ज़िंदगी के हीरो हैं। आप कहानियों में एक्ट्रेसेस को हीरो दिखाती हैं, लेकिन आप भी अपनी ज़िंदगी के मुझे लगता है हीरो हैं, तो आपको किसी हीरो की ज़रूरत नहीं है और वो आप जो है सार्थक भी कर रही हैं। और दूसरा, आप उत्तराखंड को लेके भी कुछ ना कुछ करना चाहती हैं, क्योंकि आपका नेचर जो पहाड़ के लिए जो हेल्प करने का एक रहा है, आपके दिलों में अभी भी जो है दिल में पहाड़ बसता है। आप कहीं भी जो है देश विदेश पूरा घूम लें, लेकिन अल्टीमेटली आप पहाड़ में अपने उसी गाँव वहीं पर ही आ जाती हैं। तो यहाँ पर आज के डेट में जो उत्तराखंड के हालात हैं, चाहे वो पलायन को लेकर हो, चाहे वो आप देख रहे हैं कि युवाओं को लेकर जो यूको ट्रिपल एस सी में जिस तरह से परीक्षाएं हुई हैं उसमें भी गड़बड़ियां हुई हैं। हम देख रहे हैं कि सरकारी जितने डिपार्टमेंट्स हैं, चाहे विधानसभा, वहाँ पे भी अवैध भर्तियां हो रही हैं। तो आज के डेट में हम देख रहे हैं कि उत्तराखंड की हर जगह पर एक करप्शन है। तो ओवरऑल ये जो सिनेरियो अभी चल रहा है, इसको लेकर, इस मतलब कंडीशन को लेकर आप क्या सोचती हैं? इसके लिए को क्या होना चाहिए? कुछ ट्रांसपेरेंट सिस्टम होना चाहिए क्या? आपकी एक सोच क्या है इसको लेकर?
मुझे बहुत बहुत दुख होता है, बहुत दुख होता है। और अभी तो स्टेटस तो ऑब्जर्वर का ही है, कुछ ज्यादा पता नहीं चलता कि क्या करें, क्या कर सके। हिमाचल की तरफ देखते हैं तो सोचते हैं कि उनके ऐसे सीएम रहे हैं परमार जी, जिन्होंने खुद एप्पल की पेटियां साठ की दशक में वो शिमला से लाते थे दिल्ली, और दिल्ली में नेता हो बाबू हो उनके पास जाते थे।
हम्म।
इमेजिन उनका, उनकी ह्यूमिलिटी कि वो खुद जाके वो पेटियां उन्हें देते थे और कहते थे शिमला की ये सेब है, इनको ट्राई करिए, ये कश्मीर से भी बेहतर है।
हम्म।
और आज Shimla apples are so famous.
हम्म। हम्म।
तो ये जो पैशन है ना स्टेट के लिए, अपने राज्य के लिए, अपने लोगों के लिए, अपनी अपनी संस्कार के लिए, अपनी संस्कृति के लिए, ये पैशन अभी तक मुझे नहीं दिखा है कोई लीडर में। और मैं ये साफ कह रही हूँ।
<laughs> नहीं नहीं, बिल्कुल आप बिल्कुल डायरेक्ट टू मतलब हार्ट टू माउथ है आपका, ये बहुत अच्छा लगा कि क्लियर बोलती हैं। हम्म।
और दिल से, दिल से वो आना चाहिए, दिल से आना चाहिए। हम लोग कई बार सोचते हैं कि हाँ पॉलिटिक्स के माध्यम से बहुत चीजें हो सकती हैं, बिल्कुल बहुत चीजें हो सकती है, पर जब मैं राजनीति के हालात देखती हूँ तो मुझे लगता है कि खुद ब खुद ये छोटी चीजें जैसे प्रोजेक्ट भुल्ली हो, ये ऐसी ऐसी छोटी चीजें भी इम्पैक्ट कर सकती हैं लोगों की जिंदगी को।
बिल्कुल, आज चाहे वहाँ की पॉलिटिकल पार्टीज हों, जैसे बीजेपी है मैम, कांग्रेस वहाँ पर है, दोनों एक दूसरे पे करप्शन के आरोप तो लगाते हैं कि दोनों के कार्यकाल में जो है भर्तियां हुई हैं, नियुक्तियां जो हुई हैं उनमें गड़बड़ियां हुई हैं, मतलब सिफारिश हुई हैं, लेकिन आ, ये भी एक्सेप्ट करते हैं कि हाँ उनके कार्यकाल में भी हुई हैं तो मतलब, और बीजेपी के कार्यकाल में भी हुई हैं, मतलब हमारे कार्यकाल में तो हुई हैं तो क्या हो गया, और भी मुख्यमंत्री करते रहे। गोविंद सिंह कुंजवाल का बयान हम सुन रहे थे तो वो कह रहे हैं कि हाँ मैंने अपनी लड़की और बहू को लगवाया है, किसने नहीं लगवाया, और भी तो मुख्यमंत्री रहे सबने लगवाया। कि ये गोविंद सिंह कुंजवाल कांग्रेस कांग्रेस नेता, पूर्व विधानसभा अध्यक्ष, तो आ, मतलब ऐसे ऐसे बयान सामने आते हैं तो समझ में नहीं आता है कि ये हो क्या रहा है उत्तराखंड के अंदर, जब दोनों ही पार्टियां ही करप्ट हैं, दोनों ही इस तरह से काम कर रही हैं, तो उत्तराखंड का जो भविष्य है पता नहीं वो कहाँ जाएगा।
सर इतना छोटा सा राज्य है, उसको कितना कूड़े देंगे आप, कितना खाएंगे, है ही क्या देने के लिए।
कर खैर कोई नहीं, देखते हैं सरकार इसमें किस तरह से स्टेप लेती है।
लग रहा है अभी सीएम, हाल ही के सीएम हमारे जो नए आए हैं वो यंग भी हैं, और उन्होंने कहा है कि कोई एसआईटी या कुछ ऐसी बनी है, मैं ट्रैक कर रही हूँ इसे।
लेकिन आपसे जो हाँ वो एसटीएफ अभी जांच कर रही है और सीबीआई जांच को लेके लोग मांग कर रहे हैं, तो अब देखते हैं कि सीबीआई को जांच ट्रांसफर होती है या नहीं।
इसको लेकर जो है अभी फॉलो कर रहे हैं।
चाहिए, अगर लोगों की मांग ये है तो दूध का दूध पानी का पानी हो जाना चाहिए और होनी चाहिए, क्योंकि ये लोगों के भविष्य की बात है, बच्चों के भविष्य की बात है, राज्य के बच्चों की। तो इसमें कोई टू वेज तो हो ही नहीं सकता।
हाँ, क्योंकि अभी तक जो एग्ज़ाम हुए उसमें गड़बड़ियाँ हुई हैं, अब क्या गारंटी है कि जो आगे एग्ज़ाम होंगे और जो होने भी वाले हैं कि उसमें गड़बड़ियाँ नहीं होंगी। तो इसलिए बच्चे थोड़ा सा मतलब सस्पेक्टेड रहते हैं कि कुछ भी हो सकता है। खैर कोई नहीं, आ, देखते वो तो सीएम साहब संभालेंगे क्या कुछ करना है। आ, लेकिन आपसे जो बात की, आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा और मेरी अच्छी विशेष आपके साथ है कि आप उत्तराखंड के लिए कोई और अगर प्रोजेक्ट बुली की तरह ही कुछ और अगर लाना चाहें तो ज़रूर लाइए और स्वागत करते हैं उसका।
बिल्कुल। राजनीति से परे, सरिता, राजनीति से परे लोग करेंगे।
बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। राजनीति से परे, करेक्ट, राजनीति से परे, बिल्कुल। और इसी तरह से आप बाकी जो पर्दे हैं छोटे बड़े और ओटीटी, इस पर इसी तरह से धमाल भी मचाते रहिए, लेकिन साथ ही साथ क्योंकि उसमें आप जो कहानियाँ प्रस्तुत करती हैं उसमें आपके विचारों की झलक देखने को मिलती है और वुमेन को लेकर जो आप लिखती हैं और जो स्क्रीन पर आप दिखाती हैं वो कहीं ना कहीं आज के समय में बहुत ज़रूरी है कि एक महिला का भी एक, चाहे वो फिल्म हो चाहे ज़िंदगी हो, हर जगह पर एक स्ट्रांग रोल होना चाहिए और वो भी बहुत कुछ कर सकती हैं और शादी और गृहस्थ जीवन सब कुछ संभालने के साथ साथ ये भी कर सकती हैं, ये आप दिखाने की बहुत कोशिश करती हैं। तो इतनी सारी अच्छी अच्छी कहानियाँ देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया और आज समय देने के लिए उत्तराखंड तक को इसके लिए भी आपका तहे दिल से जो है धन्यवाद। नमस्कार।
धन्यवाद, धन्यवाद, नमस्कार।